हालो नमस्कार दोस्तों मैं विकास गारिलान में आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वाइब करता हूं आज हम आपके लिए चिलेक्टिड जिंक बारा परसेंट जुड़ी जानकाई लेकर आएंगे किस परकार से यह काम करता है कौन कौन से फचल के अंदर आप इसको परियोग को शक्ति हो और क्या इसकी डोज होती है तो इन से भी से जुड़ी जानका रहे हम आपको इस वीडियो के मादम से देंगे तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना ना बूलेगा और साथ में हमारे यूट्यूब चैनको सब्सक्राइब करना ना बूलेगा ताकि आपको नई वीडियो के ब्डेटा को तुन मिलती रहे बात करते हैं नो जिंक की देखें जो नो जिंक है कोरो मंडल कंपणी के द्वारा बना जाता है यह माइक्रो नूट्रेंट फर्ट्रिलाइजर होता है जिस परकार पोदे को एनपी के या नाइट्रोजन पोटेश्यम और पोटेश्यम और पोटास के जुरूत होती है इसी पोटे को अलग-अलग पोट्वत्यों के जुरूत होती है जो कि शत्रा ऐसे पोट्वत्यों है जिनमें से एक जिंक भी आता है जिनकी पोट्यों को जुरूत होती है अब जिंक की बात करें तो जिंक की कमी जब पोटे के अंदर हो जाती है तो उसके पत्तों में पीला पन स वो भी अच्छी नहीं निकलती है, शाथ में उनके अंदर एक पीला पंसा दिखाई देता है, या फिर उनके अंदर थोड़ा पत्यों का आकार है, छोड़ा छोटा दिखाई देता है, और उसके अंदर फूल आने में भी कमी होती है, और फल फूल आने में भी कमी होती है, और उस समय हम इसको जड़ातार धान के अंदर यूज करते हैं, देखे तो धानके अंदर ज्ञक केसाथ तो पांसो ग्राम पर एकड के साथ Concent by 500 Gram पर इकड़के साफ़ चाहँ चाहँ आ haciendo चाहँ कर सकते हूत और बात यह है कि DAP के शाफ में भी होती है और इसको आप मुख्या रूप से देख्वर तो 10 차 क साफ भी दी Колे भी 2 चैजे के साफ में मिला कर यूज सकते हो यूछ ईसको सपरे के दुबादर भी आप इसको पर्योग सकते हो, देखे जिए सो ग्राम में उसको 100 लिटर पानी के साथ में मिलाकर आप इसको परियोग कर सकते हो , बात क jalden जाए हैं इसको आप कुसी फसल के देर आप यूज़ कर सकता देके मुक्यल को सभी फसल के अंदर लोग से किनूं सांत्रा है तो सब्धी फस्लों के अंदर आप मुख्य लुख सो हैं सब्घूर सब्सक्राइब उसको आप घान के अनर लेकर आठके जी आब उसको यूज करता हो तो इसके मातरा कम होती है और इसका खासित यह होती है कि यह पानी के अंदर भी डिजोल हो जाती है और शाथ में किसी भी किसी भी फल्टरलाइजर के साथ में अपना रियक्शन नहीं करती है तो इसका ये सांधार इसका result हमें देखने को मिलता है तो जिसके काने बोदे को असानी से मिल जाती है बात करते हैं इसकी price की देखें जिसको 100 जिंग का price और 100 रुपे ही दिया गया है जो हमारे के 100 उर्पे दिया गए लेकिन मार्केट के अंदर आपको 70 उर्पे के बीच में आपको अगीबल हो जाती है वो काफी अच्छी कंपनी हैं जिसके प्रोड़क्ट भी अच्छी हमें देखने को मिलते हैं और जिंग की कमी कमी हमें पोदों के इंदर खासकर देखी जा जाता है उसका उत्रपादन में भी काफी गिरावट आती है तो इसके लिए हम जिंक का प्रयोंकर शकते हैं जैसे की 9 जिंक 12% का भी योग कर शकते हैं जैसे की 900 ग्राम परिकर के साफ से होती हैं उनकी साथ 8 kg होती तो आपके ओपर डिपैंट करता है क्या प्कौन सी कंपनी कौन सा जिंक आप यूज कर रहे हूं तो उस समय आप अपनी डोज है वो प्रयोग कर सकते हो पूर अन्ने को जान काई चाहिए तो हमें कमेंट बोच के तुमसे पूछ सकते हो थैंक्यों पूर वोची